नमस्कार आपके साथ मैं हूँ गौराव अग्रुवाल बुलेटिन में आपको दिखाएंगे कि कैसे इस वक्त लाल सागर और उसके आसपास का इलाका विस्जुद का एपी सेंटर बनता जा रहा है क्योंकि लाल सागर में खूती की हिमाकत बलती जा रही है इस रेल अमेरिका के खिलाब खूती अपने खदम कीछे हरने को तैयार नहीं है और हूती के लगातार हमलों से ना सिर्फ लाल सागर बलकि भूमद्ध सागर फारस की खाड़ी और अरब सागर में भी भारी तनाव है और सागर में बना यही चत्रभूज है हूती के विनाश का खाका क्योंकि हूती विद्रोग्यों के लगातार हमलों से अमेरिका आग बबोला है और किसी भी सूरत में अब हूती की हिमाकत को बरदाश्ट ना करने का मन बना लिया है तो भई हूती को ताखत का टॉनिक देने वाले इरान और उसके साथी देश अमेरिका के सामने चुनौती बन कर खड़े ऐसे में विश्व युद्ध का त्रिकोर बनता दिख रहा है जिसकी आग मिडिल इस्ट से जलेगी और इसी से जुड़ी एक बड़ी खबर आ रही है हूती से निपटने के लिए अमेरिका का नया प्लान आदन की खाड़ी में अमेरिकी युद्ध पोत तैनात कर दिया गया है जरूरत पड़ी तो हूती के खिलाफ सैन ने कारवाई भी संभव है तो हूती विनाश के पांच नय प्लान आपके सामने रखते हैं देखिए पहला प्लान क्या है युएसेस आइजन हावर युद्ध पोत बलकी एरक्राफ कैरियर अदन की खाड़ी में तैनात है दूसरा हमले ना रुके तो युएस नौसेना करेगी बड़ा पलटवार तीसरा सयोगी देशों की मदद से हूती के मनसूबे नाकाम करना चौथा हूती विद्रोहियों के खिलाफ बड़े स्थैन आपरेशन का खाखा पाँचवा इरान पर दबाओ बनाकर हूती को नियंत्रित करना ये पाँच बड़े प्लान हूती विनाश्ट के यहाँ पर है लेकिन तनाओं के बीच यमन बड़ा प्लान बना रहा है देखे एक और बड़ी खबर है यमन में लड़ाकों की ट्रेनिंग का वीडियो सामने आया है यमन वो देश है अरब का जिसने इसरेल के खिलाब सबसे पहले युद्द का आलान किया था इस वार के बाद और अब वो कैसे लड़ाकों को ट्रेनिंग दे रहा है ये देखिए फारिंग की ट्रेनिंग लेते दिखे हैं हूती लड़ा के यमन में एक और बड़ी खबर हूती का इस्रेल पर ड्रोन हमला पहली बार इस्रेली शेहर पर हमला हुआ है ये देखे हूती का इस्रेल पर ड्रोन हमला पहली बार इस्रेली शेहर पर हमला किया है ब्रिटिश जहाज ने हूती का ड्रोन गिरा दिया और हूती के बारूद ने लाल सागर का रास्ता बंद कर दिया है लाल सागर पर कब्जा करने के लिए तैयार बैठे हूती के भीशन हमलों से लाल सागर में ग्लोबल सप्लाई चेन भी तूट गई है इसका सबसे वाले जहाजों पर खूती के हमले बढ़ गए समुद्री जहाजों की सुरक्षा के लिए अमेरिका ने समंदर में पहरा बढ़ा दिया है लेकिन खूती समुद्री सर्वनाश पर आमादा है इसकी वजह से ब्लू जोन में बड़े युद्ध की आहट दिखने लगी है झाले बड़े लगी है लाल सागर खौल रहा है लाल सागर में हूती के हमले जारी है पिछले आटालीस खंटों में हूती ने लाल सागर में समुद्री जहाजों पर कई बड़े हमले किये है हूती ने लाल सागर में लाइबेरिया से आ रहे जहाज पर हमला किया जहाज लाइबेरिया से इसराइल जा रहा था हूती ने जर्मन कंपनी के जहाज पर भी हमले किये लाल सागर में जर्मन जहाज पर हूती ने बैलिस्टिक मिजाईल से हमले किये अल जस्रा जहाज में हमले के बाद आग लग गई लेकिन इस हमले में कोई हता हत नहीं हुआ गौर करने वाली बात ये भी है कि लाल सागर में हूती लड़ा के कारगो शिप पर हमले करने का वीडियो भी बनाते हैं और फिर उसे जारी करते हैं रेड़ सी में हूती के लगातार हमलों से अमेरिका और योरप में कोहरा मचा हुआ है वज़े ये है कि पिछले 15 दिनों के अंदर हूती ने लाल सागर में जहाजों पर लगातार बड़े हमले करके इसराइल और हमास की जंग में नई आग फड़का दी है 14 दिसंबर जर्मन जहाज पर हमला 4 दिसंबर बहामास के जहाज पर हमला 26 नवंबर इसराइली शिप सेंटरल पार्क को अगमा किया 25 नवंबर इसराइली शिप पर ड्रोन से हमला किया 3 दिन पहले हूती ने लाल सागर में ओयल टैंकर पर हमला करके अमेरिका को खोली चनौती दी थी अगर अमेरिकी वार्चिप उसे नाकाम नहीं करता तो अब तक लाल सागर में विधवन्स का बबंडर मच गया होता अबी तक लाल सागर में हूती के हमलों को अमेरिका नाकाम करता आ रहा था अमेरिका लाल सागर से गुजरने वाले जहाजों की सुरक्षा कर रहा था लेकिन लगातार हमलों के बाद अमेरिका ने हूती पर लगाम लगाने के लिए लाल सागर से लेकर भूमद्य सागर तक फंदा तयार कर लिया है जिससे हूती के मनसूबे को फेल किया जा सके अमेरिका ने ब्लू जोन में जहाजों पर हूती के हमलों के बाद होने वाले बड़े आर्थिक नुकसान से बचने के लिए जो तैयारी की है उसकी अनुसार अमेरिका ने भूमद्य सागर में नए एरक्राफ्ट कैरियर को तैनात रखने का आदेश दिया है यूएसस नॉर्मंदी क्रूजर इसराइल के पास ही तैनात रहेगा यूएसस जिराल्ड आर्फोर्ड पहले से ही भूमद्य सागर में तैनात है दोनों युद्धपोद लंबे समय तक भूमद्य सागर में तैनात रहेंगे पेंटेगन ने 7 अक्ट्यूबर के हमलों के बाद भूमद्य सागर और फारस की खाड़ी में अपनी सेन्य उपस्तित ही बढ़ा दी थी इसके बाद से ही इरान के प्रॉक्जी गुट अमेरिकी सेने ठेकानों को निशाना बना रहे है फारस की खाड़ी में अमेरिका और इरान के बीच पहले से ही बारूदी टक्राव बढ़ा हुआ है इस बीच हाल ही में जब इरान और अमेरिकी एरक्राफ्ट केरियर के बीच टक्राव हुआ तो उसके वीडियो को भी इरान ने जारी किया अमेरिक और इरान के टक्राव से समंदर में महा बिद्वन्स की आग सुलग उठी है वही हूती के बढ़ते हमलों के डर से ही लाजसागर में जहाजों की आवाजाही रोग दी गई ब्लू जोन में हूती के बढ़ते हमलों से शिपिंग कारोबार पर सबसे ज्यादा असर पड़ा है लाल सागर में हूती के रेड सिगनल और उसके बढ़ते हमलों के बाद शिपिंग कंपनियों ने रेट सी रूट से इसराइल का कारोबार रोक दिया है मर्सक और हपाग लॉइट शिपिंग कंपनी ने रेट सी रूट से शिपिंग रोक दी है जहाजों को अब पूरे अफरीका का चक्कर लगा कर आना पड़ रहा है इससे जहाजों के परिवहन का समय बढ़ गया है ट्रांस्पोर्ट की लागत भी बढ़ गई है कम्पनियों को इसराइल जाने वाले जहाजों के लिए बीमा की लागत भी बढ़ानी पड़ी है कुल मिलाकर पहले से ही दबाव में चल रही इसराइली अर्थविवस्था पर काफी बोच बढ़ गया है उधर अफरीका की ओर से आने वाले जहाजों पर भी हमले का डर है लेकिन होती ने धमकी दिये है कि अगर इसराइली पोर्ट की तरफ कोई भी जहास जाएगा तो होती उन्हें निशाना बनाएगा होती के हमलों की आग अब लाल सागर से दूसरे समंदरों में भी फैल रही है वहीं फारस की खारी से लेकर भूमत ये सागर तक होती के खिलाब किसी बड़े ऑपरेशन से अमेरिका भी फिलहाल बच रहा है होती के हमलों के बाद से लाल सागर से जहास गुजरने बंद हो गए है अरब और योरोपिये देशों के पोर्ट पर माल से लदे जहास खड़े है जानकारों का मानना है कि सबसे ज्यादा नुकसान अरब देशों को ही होगा क्योंकि आल टैंकर इसी रूट से होकर जाते है लाल सागर में होती कबसा करना चाता है अगर ऐसा हुआ तो वो दुनिया को बड़े आर्थिक संकट में डाल सकता है यही वज़ा है लाल सागर में टास्क पोर्स की बदद के लिए कई देशों ने अपने जहास भेजे है येरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत नुच और बड़ी कबर लेबनन पर इसरेल का सबसे बड़ा हमला लेबनन में 43 किलो मीटर भीतर तक प्रहार किया है इसरेल ने लेबनन के रिहाईशी इलाखों को निशाना बनाया है लेबनन के उतर पूर्व में सिडोन में अटाक किया है 2006 की जंग के बाद पहली बार इजरेल ने लेबनन में इतना बड़ा अटैक किया है तो लेबनन पर सबसे बड़ा प्रहार आईए आपको दिखाते हैं आईए बिग वाल पर आपको दिखाते हैं दिखाए पीसे आर यहाँ पर देखे लेबनन पर अब तक का सबसे बड़ा प्रहार लेबनन पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया इजरेल ने लेबनन के खौवमीन में रिहाईशी आलाकों पर इजरेल ने अटैक किया लेबनन के शेहर सिडोन के दक्षिटपूर में हमला किया गया 43 किलो मीटर अंदर तक इसरेल ने ये हमला किया है और पहली बार 2006 की जंग के बाद पहली बार इतना बड़ा हमला लबनन के अंदर घुसकर इसरेल ने किया है उधर एक और बड़ी खबर है शैजया में IDF का विधवन सक प्रहार देखने को मिला है हमास का वेपन डिपो इसरेल ने तबाह कर दिया वे स्फोटक लगा कर वेपन डिपो तबाह किया एक और बड़ी खबर IDF सैनिकों का सुरंग पर हमले का वीडियो सामने आया है सुरंग में बॉम गिराते दिखे हैं IDF के जवान अब सुरंग के अंदर बॉम गिराते हुए IDF के जवानों का वीडियो सामने आया यह देखे कैसे एक हैंड ग्रेनर जिसकी पिन निकाल कर उसको सुरंग के अंदर डालते हुए दिखा है एक इसरेल का सैनिक यह रही सुरंग और सुरंग के अंदर उसने यह डाल कर वो वहाँ से भाग गया और देखे अभी ब्लास आपको दिखाई पड़ेगा यह देखे और वह अंदर ब्लास करने के लाद कैसे वो फाइर कर रहा है वो भी आप देख सकते हैं अधर आइडियाफ ने नाकाम किया हिजबुल्ला का मिसाइल अटाइक हिजबुल्ला के सर्फेस टू एर मिसाइल को मार गिराया आइडियाफ ने इसरेली वायुक्षेत्र में घुसने से पहले ही ये हमला नाकाम किया आइडियाफ ने तो गाजा की धरती पर इसरेल और हमास के बीच अब तक की सबसे खतरनाक जंग शुरू हो गई है इस जंग का नाम है फिदाइन वर्सेज मरसनरी जंग हमास ने जंग में अपने आत्मगाती दस्ते को उतार दिया है हमास के फिदाइन लड़ाके खुट को उड़ा कर ISRAEली सैनिको को खत्त कर रहे हैं इससे ISRAEली सेना भैभीत हो गई है ISRAEल ने युद में भारे की लड़ाकों को उतार दिया है तो सवाल यही है कि आखिर इसरेल ने ये खदम क्यों उठाया कि मुशनरी लड़ाकों को बेचकर नेतनियाहू अपने जंगबाजों को बचाना चाहते हैं गाजा जंग में फ्रिदाइन फ्रेज शुरू हो गया है आईडियेफ की बंबारी से परिशान हमास ने अब आत्म खाती हमले शुरू कर दिये इसके जवाब में इसरायल ने गाजा की धर्टी पर मर्सिनरी लड़ाकों को उतार दिया गाजा की धर्टी पर अब फ्रेदाइन बना मर्सिनरी लड़ाकों में खतरनाग युद्द शुरू हो गया है और इसी के साथ गाजा में नया रक्त पाथ शुरू हो गया है अलगता स्कूल और रहाशी इलाकों में बार पलटवार का नया तौर शुरू हो गया दोनों तरफ से हमले बहुत तेज हो गये है और इसी के साथ गाजा में विनाश का नया बवंडर आ गया है इस्राइली सेना गाजा को बर्बाद करती हुई आगे पड़ रही है गाजा में इस्राइल ने हमास के शिजैया बटालियन के हेड़कॉर्टर को दबाख कर दिया आइडियाफ के हमले में शिजैया बटालियन का चीफ कमांडर भी मारा गया खान यूनुस में भी आइडियाफ का उपरेशन विद्भनसक हो गया है यहाँ इस्राइली सेना ने हमास के गाजा चीफ या या सिन्वार के घर पर धावा बोला दक्षिल गाजा में आइडियाफ ने हमास के हत्यार गोदाम और कंट्रोल सेंटर को बंबारी कर तबाह कर दिया हमास के कुछ लड़ाके एक स्कूल में छिपे बैठे थे इस्राइली सेना ने स्कूल के अंदर घुस कर उन्हें खत्म कर दिया खान यूनस में इस्राइल के टैंक इस तरह गर्जना कर तबाही मचा रहे इस्राइली सेनिकों ने गाजा में एक इमारत को तबाह कर अनूका त्योवार का जश्ट मनाये गाजा पर इस्राइल की बंबारी इतनी तेज हो गई है कि आस्मान में हर तरफ बारुदी धुआ ही नजर आ रहा है उतरी गाजा के जबालिया में इस्राइल ने हमला किया हमले में 14 लोग मारे गए आईडियफ नबलूस में भी भीशड हमले कर रही है नबलूस में इस्राइली फोर्स ने अलाइन कैम पर धाबा बोला यरुस्लिम के शिफात कैमपर इस्राइली सेना ने गैस बंप से एक के बाद एक कई हमले किये गाजा में इस्राइल के ऑपरेशन को लेकर अलकसाम ब्रिगिट के प्रबक्ता अब उबैदा ने बहुत बड़ा दावा किया अबू उबैदा ने ऐलान किया है कि इस्राइली सेना ने गाजा में मर्सनरी लड़ाकों को जंग लड़ने के लिए उतार गिया है मर्सनरी लड़ाके यानि भाड़े के लड़ाक पैसा लेकर जंग लड़ने वाले फाइटर तो सवाल यही है कि क्या सच में इसराइल ने मर्सनरी लड़ाकों को युद्ध में भेज दिया है अगर भेज दिया तो इसकी जरूरत क्यों परी क्या इसराइल के पास सैनिकों की कमी हो गई है अगर ऐसा नहीं है तो क्या इसराइल ने अपने सैनिकों को बचाने के लिए ये कदम उठाया है इन सवालों का सही और सटीक जवाब तो इसराइल के पास है लेकिन सच ये है कि ग्रांड अपरेशन के दौरान आईडियेफ को लगातार अपने सैनिकों को खोना पड़ रहा है हमास के हमले भी तेज हो गए है यरुशलम में भी टकराव बढ़ गया है यहाँ आईडियेफ और हमास में फीचल फिलन्त हो रही है यरुशलम में हमास ने इस्राइली सिनक के काफिले पर हमले की कोशिश की हमास गाजा से यरुशलम पर रॉकेट दाग रहा है जिससे यरुशलम में हरकम मचा हुआ है अलग सा कंपाउंड पर हमास के रॉकेट गरने वाले थे लेकिन इन्हें इस्राइली एयर डिफेंस ने हवा में ही मार गिरा है रॉकिट हमला नाकाम हुआ तो वहां मौजूद लोग जान बचाने के लिए बंकर की तरफ भागने लगे हमास ने हमला कर आईडियेफ के हलिकॉप्टर को तबाह कर दिया तबाह हलिकॉप्टर की जद में आईडियेफ का आर्मर्ड वेइकल भी आया वो भी बर्बाद हो गया हमास के लड़ाकों ने अलग-अलग जगों पर फीशल हमले कर आईडियेफ के पाँच टैंक को तहस नहस कर दिया उत्तरी गाजा के शेख राधवान इलाके में थमास के लड़ाकों ने आईडियेफ के काफिले पर छिप कर धावा बोला गाजा के शुजाईया में इसराइल को बड़ी जोट पहुची है हमास का दावा है कि यहां उसने हमला कर आईडियेफ की गोलानी ब्रिगेड को खर्ण कर दिया गाजा में अब तक 118 इसराइली सैनिक मारे जा चुके हैं 600 इसराइली सैनिक भायल है इस बीच हमास के हमलों को लेकर बहुती चौकाने वाला खुलासा हुआ है आईडियेफ ने दावा किया है कि हमास अब आत्म घाती हमले कर रहा है सुसाइट बॉमबर के जरिये धमाके कर रहा है जिससे इसराइली सैनिको की मौत हो रही इसराइली सेनक लिए हमास के फिदाईन हमलावर बहुत बड़ी मुसीबात बन गए है शायद यही बजह है कि इसराइल अब घासा की जंग में भाड़े के लड़ा के भेज रहा है ताकि उसे सेनकों का नुकसान ना हो मतलब ये कि अब जंग फिदाइन हमलावर और मरसिनरी लड़ादों के भीच शिरू हो शक्राइब इसी पर दुनिया की नजर है येरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत पर और गाजा के खान यूनिस से बड़ी खबर जहां जबर्दस बंबारी हुई है हमास के ठिकानों पर आईडियाफ कर रही है एर स्ट्राइक रहाईशी इलाखों में भी बर्पा है खहर खान यूनिस में च्छाया काले दुए का गुबार हमास के ठिकानों पर आईडियाफ की एर स्ट्राइक देखिए रूखी नहीं रही है जब से एर स्ट्राइक शुरू हुई है लगातार इस्रेल की एर फोर्स हमास के ठिकानों पर इतनी बंबारी कर रही है इतना जादा बारूद गिरा रही है कि वहां बिलकुल समतल कर दिया है उसने गाजा में और ये एक और उसी का सबूत उसी की तस्वीर साउथ गाजा जहा खान यूनिस जैसा बड़ा शहर है वहां पर इस्रेल ने कुछ इस तरह की बंबारी की है और आइडियफ यनी इस्रेल की डिफेंस पोसेस को हमास की लाँचिंग साइट मिल गई है शेजाया इलाखे में लाँचिंग साइट मिल गई है आईडियफ को रोकेट फायर करने की launching site मिली है IDF को ये देखिए तस्वीर कुछ ऐसी तस्वीर आपको याद होगा आई थी अलशिफा हस्पिटल से और एक स्कूल से वैसे ही रॉकेट फायर की launching site शेजया इलाखे में मिली है IDF को ये हमास की रॉकेट launching site है और एक और बड़ी खबर शेजया इलाखे में IDF का बड़ा operation स्कूल के पास मिली हमास की सुरंग देखिए यहां भी स्कूल है सुरंग के अंदर से IDF पर हमास के लडाकों ने अटैक किया है जवाबी हमले में IDF ने सुरंग को तबा कर दिया यह तस्वीर सुरंग को तबा करने की और हमास का हमला IDF ने नाकाम कर दिया इसरेल की सेना ने नाकाम कर दिया इंटरसेप्ट कर अटैक को हवा में ही नाकाम कर दिया हमास के हमले को इसरेल की डिफेंस पोसेज ने इंटरसेप्ट किया और हवा में लगे हैं तो तो मिडलीस्त में बड़े तनाव के वीच अमेरिका ने वहां तनात अपने युदपोतों को अभी उसी इलाखे में बने रहने का आदेश दिया मिडलीस्त में इस समय उन्यस अमेरिकी युदपोत और एरक्राफ्ट केरियर तना थें जो वहां के खतरे और खूती सर्वनाश का चत्रभुज तयार कर रहे हैं आई इसके पूरी डीटेल में आपको बताता हूँ साथ युद्वपोत पूरवी भूमद इस सागर में इस वक्त तैनाथ हैं जबकि बारा लाल सागर, अरब सागर और फारस की खारी में युएस युद्वपोत की तनाती क्यों? ये भी समझे आप इसरेल हमास जंग से मिडल इस्ट में तनाव बढ़ गया है दुश्मन देश इरान, जॉडन, यमन की चुनौती, खूती पर लगाम और लाल सागर में हमलों से रक्षा, इराक सीरिया में अमेरिकी ठिकानों की सुड़क्षा, ये तमाम टारगेट्स हैं जिनको अमेरिका यहां एंस्ष्योर कर रहा है इसे भीच आईडियाफ पर हिजबुल्ला का जबर्दस हमला अल जलील में, आईडियाफ के बेस पर हमला किया है IDF ने हमला किया है हिजबुल्ला का जबदस की हमला सामने आया है और कई जवान जो इस हमले में शिकार हुए उनके मारे जाने की बात सामने आही उनकी मौत का दावा IDF की तरफ से IDF की तरफ से कोई आधिकारिक बयान नहीं है सुसाइड ड्रोन से इसरेल पर लेबनियन का हमला और हिजबुल्ला का विद्वन्सक हमला सामने आया है बम वर्षक ड्रोन से IDF पर अटैक किया है हिजबुल्ला ने रमीम बैरक के पार ये हमला किया है बम वर्षक ड्रोन यानि वो ड्रोन जो की अटाक भी कर सकते हैं और सर्बिलांस भी कर सकते हैं वो ड्रोन जिनसे हमला किया हसम्हुलान है और एक और बड़ी ख़बर Middle East से विश्व युद बढ़कने की आशनकारिय बहुत बड़ी खबर है समझे हैं यह हमसे और आपसे सबसे जुड़ी हुई है वर्ल्ड वार भड़क सकती है मिडलीस से खूती की घेराबंदी से इरान पर भी नजर है इरान और समर्थक देशों से टकराव का डर है इस युद में इरान खूती विद्रोहियों का समर्थन कर रहा है आई आपको दिखाते हैं कि मिडलीस में या आग कैसे भड़क सकती है विश्व युद्ध त्री का त्रिकोर कैसे बन रहा है आई आपको दिखाते हैं कारण इसका क्या इसका ट्रिगर क्या होगा इसका ट्रिगर होगा इसरेल हमास जंग ये वज़ा होगी कुसूर वार कौन है? हमास, हूती और हिजबल्ला के हमले इसका कुसूर वार है कैसे होगी शुरुवात? इरान के दखल से ये चिंगारी भड़केगी इसके तीन एहम करदार कौन से है? इसरेल, इरान और अमेरिका मिडल इस्ट में अमेरिका क्यों आ रहा है? लेकिन इसरेली ठिकानों पर हेजबल्ला का जबरदास थमला एक और बड़ी ख़बर एक के बाद एक कई रॉकेट हमले किये गए हेजबल्ला ने बिल्डिंग को निशाना बनाया है हमले से धुआ धुआ कई सारी बिल्डिंग्स इसरेल को हेजबल्ला की बड़ी धंकी अगर लेबनन में हमले किये तो हाइफा खत्म हो जाएगा हेजबल्ला की तरफ से धंकी भरा वीडियो भी जारी किया गया है इसरेल का पोट शहर है हाइफा यानि इसरेल कह रहा है हेजबल्ला कह रहा है कि अगर हमारे शहर में या हमारे देश में हमले किये इसरेल ने तो इसका जो बहुत इंपोटन पोट है जो बंदरगा है हाइफा बंदरगा वो हम खत्म कर देंगे और गाजा के हमास कमांडर यहया सिन्वार का नाम इस वक्त इस्रेल की हिट लिस्ट में सब से उपर है दस दिन पहले ही इस्रेल ने दावा किया था कि खान यूनिस्ट में यहया सिन्वार एक बंकर के अंदर चुपा है सिन्वार को पूरी तरह घेर लिया गया और जल्दी उसको धेर कर दिया जाएगा लेकिन इस्रेल ये दावा हकीकत नहीं बना सका यहया सिन्वार अब भी जिन्दा है और अब भी युद्ध की कमांड संभाले हुए है और इस्रेल के लिए मुसीबत बना हुआ है सिन्वार को जानने वाले इस्रेली कमांडर ये भी मान रहे हैं कि वो गाजा या जॉर्डन में या तेल अवीब में भी हो सकता है कैसे इस रिपोर्ट में देखिए युद्ध जीतने के लिए जितने जरूरी हत्यार और सैनिक होते हैं उससे भी ज्यादा जरूरी होती है लीडर्शिप लायक रणीती नहीं बनती और बिना सही रणीती के जंग नहीं लड़ी जा सकती याया सिन्वार ही वो नाम है जो काजा में हमास का नेत्रत्व है सिन्वार का मतलब है हमास के युद्ध की रणीती सिन्वार का मतलब है अलकसाम ब्रिगेड का होसला सिन्वार ही हमास और अलकसाम के हत्यारों के सप्लाई का काम सम्हालता है युद्ध की रणीती तैयार करना भी सिन्वार का काम है लडाकों के लिए रसत सप्लाई भी सिन्वार के जरिये होती है यानि सिन्वार की मौत का मतलब होगा एक गोली से हमास की कई विंग का धेर हो जाना लेकिन इस्राईली सिन्वार उसके करीब नहीं पहुँच पा रही है पाँच दिसम्बर तक याया सिन्वार गाजा में था इस्राईल का दावा था कि सिन्वार उसके करीब पहुँच चुकी है 6 दिसंबर को भी इसराइल ने ये दावा किया कि वो सिनवार के बहुत करीब है लेकिन सिनवार अब तक इसराइल की पकड़ में नहीं आया है इसराइल के पूर्व सैनिक और शिन बेट यूनिट के कई पूर्व कमांडर ये मानते हैं कि सिन्वार गाजा से निकल चुका है शिन्पेट युनिट के एकपूर्व कमांडर ने कहा है कि सिन्वार इसराइल में छिपा हो सकता है इस कमांडर ने 1982 में सिन्वार को गिरिफतार किया था तब सिन्वार को फारा जेल में रखा गया था सिन्वार ने तब कहा तक कि उसे आईडियस से बचने केलिए इसरायल में च्छिपना पड़ा तो च्छिप जाएगा लेकिन इसरायली जेल में नहीं रहेगा युद्ध शुरू होने के बाद से ये माना जा रहा है कि सिन्वार गाजा में कहीं च्छिपा है लेकिन ये भी हो सकता है कि वो तेल अवीर या गाज़ा के किसी दूसरे शेहर में हो याया सिन्वार हमास की इंटलिजन्स विंग में काम कर चुका है 1982 में इंटलिजन्स विंग में काम करते हुए वो गिरफतार हुआ था सिन्वार अपना हुलिया बदलने में माहिर है सिन्वार ने कई साल हिब्रू भाशा लिखनी बोलनी सीखी है वो यहूदियों के रहन सहन के तौर तरीके जानता है यहूदियों की उपासना पद्यती भी सिन्वार जानता है यानि सिन्वार इस्राइल के आम यहुदियों के बीच खुल मिल कर रह सकता है इसलिए माना जा रहा है कि वो इस्राइल में भी छिपा हो सकता है इस वक्त हमास की टॉप लीडर्शिप इस्राइल के टार्गेट पर है लेकिन दुनिया की सबसे मशूर इंटेलिजेंस एजेंसी मौसाद भी इन्हें नहीं ढून पा रही है दरसल युदिस से पहले हमास के तमाम बड़े लीडर्श और कमांडर गाजा में मौजूद थे मगर जैसे ही इस्राइल से जंग शिरू हुई हमास की राजनितिक विंग का प्रमुक इस्माइल हानिया कतर जा पहुँचा हमास की मिलिटरी विंग का प्रमुक महम्मद दाइफ भी गाजा में छिपा था लेकिन वो भी अब गाजा छोड़ चुका है वही हमास की अलकसाम ब्रिगेड के प्रवक्ता अबू उबैदा युद्ध के दोरान लिबनान में छिपा था मगर इस वक्त अबू उबैदा लेबनान को छोड़ कर फरार हो चुका है हमास की पॉलिट ब्यूरो का मेंबर उसामा हमदान भी लेबनान से भाग निकला है हमास कोट के विदेश मंतरी महमूद अलजेहर के जॉर्डन से फरार होने की भी खबरे सामने आ रही है हमास की चीफ कमांडर अबू मर्जक गाजा से मिसरे पहुँचे थे लेकिन अबू मर्जक अब मिसरे से भाग निकला है वही अलकसाम ब्रिगेट का चीफ मारवन ईसा गाजा में मौजूद था आईडियफ से जंग लग रहा था लेकिन उसके भी गाजा से फरार होने की खबरे सामने आ रही है इसराइल पहुची अमेरिका के एनेस से जेक सलिवन ने भी इसराइल को यही टारगेट दिया है कि युद जल्दी खत्म करने का तरीका घमास की लीडर्शिप को खत्म करना होगा लेकिन अभी तक गाजा कमांडर या या सिन्वार को ही इसराइल खत्म नहीं कर पाया है येरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत वाश हमास के खिलाफ, जंग की रणदी पर चर्चा की सुरक्षा हलात और मानवी मदद पर भी मनथन किया और बच्चों के वाड में हत्यारों का जखीरा जी हाँ गाजा के कमाल अदवान अस्पताल में हत्यार मिले इनक्यूबेटर्स में छिपा कर रखे गैते हत्यार इनक्यूबेटर्स में गाजा के कमाल अदवान अस्पताल में हत्यार छिपा कर रखे गैते वो इंक्यूबेटर्स जहां पर नवजात बच्चों को रखा जाता है वो उस जगे पर खतियार रखे वेते गाजा में तो खूती की बरती हिमाखत का जवाब जरूरी 15 दिशंबर डेनिस जर्मन शिपिंग कंपनी ने सोमवार तक अपनो आपरेशन रोग दिया 15 दिसंबर लाइबरियाई जहाज MSC अलनिया MSC प्लाटिनम 3 पर अटैक किया गया 13 दिसंबर अमेरिका ने एल जस्रह जहाज पर हूती का ड्रोन अटैक नाकाम किया 11 दिसंबर नौवे के जहाज स्ट्रिंडा के टैंकर पर हमले का दावा 13 दिसंबर तीन वालिजिक जहाजों पर हूती के मिसाइल हमले हुए 20 नवंबर कमर्शल जहाज गैलेक्सी लीडर पर हूती का कबजा जिस फुटेज ने पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया कैसे हूती के जो लडाके हैं वो एक हेलिकॉप्टर से आये और गैलेक्सी लीडर पर उन्होंने कबजा कर लिया वो तस्वीर आज तक आपके जहन में होगी अगर आपने देखी होगी तो लेगि लाल सागर में फिर हूती का हमला हुआ है नौवेग के जहाज को हूती ने निशाना बनाया हूती की ओर से 14 सूसाइड ड्रोन से अटैक हुए अमेरिका ने हूती के ड्रोन को मार गिराया और हूती के हमलों के बीच बड़ी ख़बर आ रही है दो कंपनियों ने रोक दी अपनी जहाज सेवा जर्मन डेनिस कंप्री ने सेवा रोक दी जहाज पर हूती के हमले की वज़ा से फैसला सोमवार तक लाल सागर में जहाज सेवा रोकी और हमास गाजा युद्ध में इजरेल पर युद्ध अपराद के आरोप लगाता रहा है लेकिन फूफिया रिपोर्ट है कि इजरेली बंधकों को हत्या उन पर अत्याचार करने के साथ साथ युद्ध में भी हमास संगीन अपराद कर रहा है हमास ने गाजा की जंग को जंगल की जंग बना दिया है मद्यकाल की तरह आईडिय अफ जमानों को मारने के लिए जहर और जानवरों का इस्तमाल किया जा रहा है हमास ने पहले गुरिल्ला हमले किये उसके बाद ट्राप लगा कर इस्रेली सानिकों को मारा लेकिन अब वियतनाम की तरह चल युद्ध की नीती अपना रहा है इस्रेली सानिकों को मारने के लिए हमास की अलकसाम ब्रिगेड अब कौन कौन से तरीके अपना रही है ये देखिए हमास के एनिमल्स पर वर्ल्ड एक्स्क्लूसिव रिपोर्ट अब जिए अब जीटने के लिए आईडियफ ने अपनी सिना गाजा पट्टी में उतार दी है इस्राइली फोर्सेस के जवानों का सामना हमास के लड़ाकों से हो रहा है गाजा के मकानों में छिपे हमास के लड़ाके खात लगाकर आईडियफ पर हमले कर रहे है इन हमलों में आईडियफ के जवानों की माध हो रही है हमास के लड़ाके इस्राइल के मरकावा टैंकों को टार्गेट कर रहे है अमास के लड़ाके परवक्ता अबू उबैदा ने कहा है कि बीते पांच दिन में आईडियफ के सौज सेने वाहन पर हमला किया गया है जबालिया, शेख रादवान, अल्शुजया, अल्जायतून में आईडियफ से जग जारी है जबालिया में आईडियफ के इंफैंटरी विंग पर हमला किया गया है अल्कसाम ब्रिगेट इस्राइली जवानों को ट्रैप में फसा कर मार रही है जबालिया, शेख रादवान, सेंटरल अल्शुजया और अल्जायतून चेतर में इस्राइली वोर्सिस और अल्कसाम की सबसे बड़ी जग हो रही हमास और अल्कसाम ब्रिगेट की लड़ाकों ने गाजा की सबकों पर और गलियों में चौड़ी गहरी खंदके खोती इन खंदकों को टैंक और बक्तर बंद बाहन पार नहीं कर पा रहे साथी टैंकों को रोकने के लिए रफ्तार धीमी हो रही है और इस से हमास के लड़ाकों को ट्रैप लगाने सहिथ अपनी लोकेशन बदलने का वक्त भी मिलता है हमास के लड़ाकों ने गाजा के अलग-अलग अलाकों में ट्रैप लगाकर आईडिय अफ़ पर हमले शुरू कर दिये हैं और इन हमलों की काम्याबी से हमास के हौसले भुलंद हमास की प्रवक्ता इज़द अल रिशेक ने कहा है कि हमास लड़ाकों को नाश्टे के लिए अंडा फ्राइ करने का भी वक्त नहीं मिल रहा है क्योंकि वो इस्राइल के मरकावा टैंक ग्रिल कर रहे है हमास गाजा में इस्राइली टैंकों के वेस्पोर्ट पर तंच कर रहा है लेकिन गाजा में सिर्फ ट्रैप ही नहीं लगाए गए हैं हमास ने एनिमल फोर्स भी तयार की है जो आईडियेफ पर हमले कर रही है हमास की एनिमल फोर्स का कमांडर अलकसाम प्रवक्ता अबू उबैदा है इसकी देख रेक में एनिमल फोर्स की ट्रेनिंग हुई है एनिमल विंग में घातक जहरी ले साप और संक्रमित कुत्ते रखे गए हैं हमास लड़ाकों के साथ-साथ जवानों को ट्रैप में फंसा कर एनिमल फोर्स से भी हमले कराए जा रहे है और रिपोर्ट यह है कि हमास में सुरंगों में आईडियेफ को घुसने से रोकने के लिए 22,000 से ज़्यादा साप छोड़ दिये हैं और यह साप सुरंगों में घुसने वाले आईडिय अफ जवानों को काट रहे है इसके साथ ही प्रश्रेक्षित कैनाइन ब्रिगेट यानि कुत्तों का इस्तमाल किया जा रहा है यह कुत्ते 4000 से ज़्यादा संख्या में हैं और जैनिटिकली मौडिफाइट बताये जा रहे हैं यह खोंकार तरीके से टार्गेट पर हमला करते हैं और इनके काटने से संक्रमर फैलता है देखे यह स्पेशल रिपोर्ट बल्बे का जंगल बन चुके गाज़ा में हमास ने उसी तरह का छल प्रेयो किया है जैसा वियतनाम युद्ध में अमेरीकी सेना के खिलाफ किया गया था 1955 में शुरू हुई वियतनाम जंग में जब अमेरीकी सेना सीथे उतर गई तो वियतनाम के गुरिला लडाकों ने विश प्रेयो किये लडाकों ने सुरंगों में जहरीले साप छोड़ दिये और इनके काटने से सेनिकों की मौध होने लगी सिन्वार की सेना भी गाजा में इसी तरह के प्रेयोक कर रही है और ये प्रेयोक फिलिस्तिनी लडाके बहुत पहले से इस्राइल के खिलाफ करते रहे है ये इस्राइली एक पार टाइमस ओफ इस्राइल की 29 मई 2015 की खबर है जो बता रही है कि फिलिस्तिनी तब भी जवानों के खिलाफ जहरीले सापों का प्रेयोक कर रहे थे 2015 में सेंट्रल वेस्ट बैंक के रामल्ला में इस्राइल के खिलाफ दंगे भढके दंगायों ने आईडिएफ जवानों के उपर टोकरे फेंके इन टोकरों में फिलिस्तिनी वाइपर साप भरे हुए थे अब गाजा की जंग में इसी तरह सापों का इस्तेमाल किया जा रहा है सिन्वार की अलकसाम प्रिगेड युद्ध में कुत्तों और खचरों का इस्तेमाल भी मद्ध कालीन तर्ज पर कर रही है युद्ध में कुत्तों का इस्तेमाल सोवियत रूस भी कर चुका है 1924 में सोवियत रूस की रिवलूशनरी मिलिटरी काउंसिल ने युद्ध में कुत्तों के इस्तेमाल के इस्तेमाल रिस्क्य ओपरेशन फर्स्टे डिलिवरी के लिए मन्जूर किया गया 1930 में सोवियत जेना ने कुत्तों को टैंक नश्ट करने के लिए इस्तेमाल किया कुत्तों को विस्फोटक पहुचाने की ट्रेनिंग दी गई ये कुत्ते दुश्मन टैंकों के पास विस्फोटक छोड़कर लौट आते थे बाद में कुत्तों के शरीर पर विस्फोटक बांध कर टैंक नश्ट किये जाने लगे इससे हर धमाके में एक कुत्ते की मौथ हो जाती थी युद्ध में जानवरों को इस्तेमाल किया जाना प्रतिबंधित है खोफिया जानकारी के मताबिक गासा के युद्ध में नमास के कमांडर जानवरों को इस्तेमाल विनाश के लिए कर रहे हैं युद्ध में जानवरों को इस्तेमाल केवल मानवीय सहायता के लिए किया जा सकता है जैसे खोजी कुत्तों के जरीए रेस्की ओपरेशन चलाया जा सकता है मल्बे में दफन लोगों की खोज की जा सकती है गधों खचरों का इस्तेमाल खायलों को अस्पताल पहुचाने के लिए किया जा सकता है लेकिन गाज़ा की जंग में मध्धिकाल की तरह सिन्वार ने एनिमल फोर्स उतार दी येरो रिपोर्ट टीवी नाइन भारत बाक्ष और गाज़ा में आडियफ ने एक साथ तबा की है कई इमारते विस्पोटक लगाकर इमारतों को जमीदोस कर दिया है आडियफ का दावा इमारतों में थे हमास के कमांड सेंटर आडियफ का दावा इमारतों में थे रॉकेट लाँच सेंटर तो आडियफ का दावा जिन इमारतों को उसने तबा किया विस्फोटक लगा कर जिन इमारतों को उड़ा दिया उसने उन इमारतों में हमास के कमांड सेंटर थे तो ये तस्वीरे आपको हम दिखा रहे हैं आईडियाफ ने कैसे कुछ बिल्डिंग्स को गाजा में विस्फोटक लगा कर उड़ा दिया और IDF यानि इसरेल की सेना का दावा है कि ये हमास के कमांड सेंटर थे इन इलापों से हमास अपने आफिसेस चला रहा था अपने सेंटर चला रहा था और इसलिए उसने उनको इस तरह उड़ा दिया